यहाँ पे अगर हम बात करें सैमसंग गैलेक्सी के स्मार्टफोन के बारे में तो कमाल के होते ही हैं, क्योंकि अभी तक जो है सैमसंग ने लॉन्च किया था एम सीरीज का phone M ten, M twenty, M thirty कमाल के फ़ोन थे। उसके बाद जो लीक्स आई थी एम सीरीज में वो आई थी एम फोर्टी की, काफ़ी कमाल का स्मार्टफोन था और काफ़ी कमाल का जो है वो एक्सपेक्ट्स हमें देखने को मिला। प्राइस रेंज भी काफ़ी कम है उस स्मार्टफोन की, कैमरे वगैरह काफ़ी काफ़ी कमाल के थे। अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो लिंक इन the description या फिर आपको एंड स्क्रीन में वीडियो देखने को मिल जाएगी। बट यहाँ पर जो है गर्मा गर्म न्यूज़ निकल के आई सैमसंग गैलेक्सी M fifty की, और बताइए जरा कि Samsung Galaxy M fifty launch होगा और इसमें काफ़ी ज़्यादा हमें फीचर्स देखने को मिलेंगे और ये एक बजट स्मार्टफोन होने वाला है। जो इसके एक्सपेक्ट्स होते हैं वो कुछ लीक्स हुए हैं जिसके बारे में हम करेंगे बात इसी वीडियो में। हाय गाइस, मेरा नाम है कमल, करता हूँ आप सभी का स्वागत है एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक तो करिएगा, साथ ही साथ अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा और हाँ, बेल आइकन दबाना मत भूलना। तो देखते हैं एम सीरीज के एम फिफ्टी में हमें क्या देखने को मिलता है और कैसा होगा ये स्मार्टफोन, क्या इसमें हमें सारे एक्सपेक्ट्स देखने को मिलते हैं, साथ ही साथ बात करेंगे लॉन्चिंग डेट क्या है। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ पे अगर हम बात करें सैमसंग के जो एम सीरीज के स्मार्टफोन थे M ten, M twenty, M thirty, तो ये काफ़ी कमाल के स्मार्टफोन थे क्योंकि बजट में पहली बार सैमसंग ने जो लॉन्च किया था बजट स्मार्टफोन और प्राइस रेंज के हिसाब से इनके सारे एक्सपेक्ट्स भी कमाल के थे। अब वहीं पे अगर हम बात करें तो एम फोर्टी आया था, एम फोर्टी मतलब लीक्स आई थी जिसकी वीडियो मैंने बनाई, लिंक इन the description या एंड स्क्रीन में देखने को मिल जाएगा। बट यहाँ पर जो गर्मा गर्म न्यूज़ निकल के वो एम फिफ्टी से निकल के आई कि एम फिफ्टी भी हम लॉन्च करेंगे, जिसकी लीक्स उन्होंने चेकआउट करी है, यानी मैंने खुद चेकआउट करी, जाके देखी है, मतलब सब कुछ जाँच पड़ताल की वीडियो बनाता है तुम्हारा भाई, ये तो आपको पता ही होगा। तो अब चलिए बात करते हैं अपने मेन यानी मुद्दे पर। तो यहाँ पर जो हमें डिस्प्ले देखने को मिलेगी, यानी सैमसंग गैलेक्सी एम फिफ्टी में जो हमें डिस्प्ले देखने को मिलेगी वो सिक्स पॉइंट फोर इंचेस की सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगी। और यहाँ पर आपको वही है बोलते हैं ना यू नोच, वो आ, हम लोग बोलते हैं वाटर ड्रॉप नोच, वो बोलते हैं यू नोच, पता नहीं क्या बोलते हैं, वो आपको यहाँ पर नोच देखने को मिलेगा। और ये जो डिस्प्ले होने वाली है वो यहाँ पर full H D plus display देखने को मिलेगी। साथ ही साथ आपको गोरिल्ला ग्लास सिक्स की प्रोटेक्शन भी देखने को मिलेगी। तो पहले ही सैमसंग ने वो बम फोड़ दिया है, अब आगे देखते हैं क्या देखने को मिलता है। हालांकि अगर प्राइस की बात करें तो प्राइस भी काफ़ी कम है इस स्मार्टफोन का, एक बजट स्मार्टफोन है और बजट स्मार्टफोन में काफ़ी कमाल का प्रोसेसर देखने को मिलता है। और वहीं अगर मैं बात कर लूँ तो फीचर्स भी काफ़ी कमाल के हैं। अगर नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करें जो निकल गया इसके कैमरा से, क्योंकि यहाँ पर जो इसका कैमरा होगा वो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव है, क्योंकि कैमरा ही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है ना, तो इसमें कैमरा भी आपको काफ़ी कमाल का देखने को मिल रहा है, यानी रियर साइड में आपको ट्रिपल कैमरा देखने को मिल रहा है। यहाँ पर अगर हम कैमरे के बारे में बात करें तो पच्चीस प्लस पाँच प्लस आठ मेगापिक्सल का आपको रियर साइड में कैमरा देखने को मिलेगा। पच्चीस मेगापिक्सल जो होगा वो आपका कैमरा होगा और पाँच मेगापिक्सल वाइड एंगल लेंस होगा और आठ मेगापिक्सल होगा वो आपका डेप्थ सेंसर होगा F point one point eight aperture के साथ में। तो यहाँ पर ये चीज़ तो कमाल की हो गई क्योंकि रियर साइड में हमें ट्रिपल कैमरा देखने को मिलेगा, वो भी पच्चीस आठ सॉरी पच्चीस पाँच प्लस आठ मेगापिक्सल के साथ। वही अगर हम फ्रंट की बात करें तो फ्रंट साइड में हमें पच्चीस मेगापिक्सल कैमरा देखने को मिलेगा। तो कैमरे के मामले में कहीं ना कहीं ये सैमसंग का जो एम फिफ्टी होने वाला है वो बहुत ही लाजवाब स्मार्टफोन होने वाला है। अगर नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करें जो निकल के आई है इसके प्रोसेसर से, क्योंकि यहाँ पर जो हमें लेटेस्ट का लेटेस्ट प्रोसेसर देखने को मिलेगा जो होगा सैमसंग का यानी यहाँ पर हमें Exynos nine six one zero processor देखने को मिलेगा और ये प्रोसेसर काफ़ी कमाल का है। अगर मैं इसकी जो है वो टॉप क्लॉक स्पीड के बारे में बात कर लूँ तो टू पॉइंट एट गीगाहर्ट्ज़ पर ये रन करता है। ये प्रोसेसर काफ़ी पावरफुल है, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। इसमें आप कुछ भी करोगे कोई लैग या फिर हैंग या फिर कुछ भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि ये जो प्रोसेसर है ना काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है, क्योंकि बहुत आगे का प्रोसेसर है। अभी तक ये टू पॉइंट एट गीगाहर्ट्ज़ पर रन करता हुआ कोई प्रोसेसर हमने किसी भी स्मार्टफोन में नहीं देखी, एक बजट स्मार्टफोन की अगर मैं बात करूं। अगर नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करें जो निकल के इसके बैटरी से, यहाँ पे जो हमें बैटरी देखने को मिलेगी वो चार हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिलेगी। साथ ही साथ आपको फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिलेगा, यानी डुअल फास्ट चार्जर भी देखने को मिलेगा। और ये जो चार्जर होगा इस डब्बे के साथ में आएगा, यानी आपको कोई अलग मार्केट से नहीं खरीदना पड़ेगा। अब नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं जो है इसकी Android से निकल के आई है, यानी ऑपरेटिंग सिस्टम जो यहाँ पे होने वाला है वो Android का होने वाला है। Android नाइन पॉइंट पाई के साथ देखने को मिलेगा, Android नाइन पॉइंट जीरो पाई के साथ देखने को मिलेगा। हालांकि फ्यूचर में हमें और भी अपडेट देखने को मिल जाएंगे। अब लास्ट एंड फाइनल फीचर्स के बारे में बात करें, बट उससे पहले एक बात और भी कर लेते हैं। यहाँ पे आपको अंडर स्क्रीन फिंगरप्रिंट देखने को मिल जाएगी, फेस अनलॉक और ये सारी चीज़ आपको देखने को मिल जाएगी। और साथ में आपको यू एस बी सी type देखने को मिलेगा, कोई माइक्रो यू एस बी नहीं देखने को मिलेगा। और अगर लास्ट फाइनल फीचर्स के बारे में बात कर लें जो है इसके लॉन्चिंग डेट और प्राइस से निकल कर, यहाँ पर अगर मैं लॉन्चिंग डेट की बात करूँ तो ये जो फ़ोन होगा वो अप्रैल के लास्ट वीक में आपको कहीं देखने को मिलेगा। हालांकि ये चीज़ जो है एकदम कंफर्म नहीं, क्योंकि जो चीज़ कंफर्म नहीं होती मैं पहले ही बोल देता हूँ कि ये चीज़ कंफर्म नहीं है। हालांकि बताया तो है अप्रैल के लास्ट वीक में, बट देख तो करते हैं या फिर नहीं करते हैं, इसके बारे में अपडेट मिलते हैं मैं आपको ज़रूर अपडेट कर दूंगा। अब यहाँ पर जो है वो प्राइस के बारे में बात करूँ तो प्राइस क्या होने वाली है, बाईस हज़ार नौ सौ कुछ रुपए इसकी प्राइस होने वाली है। अब अगर प्राइस के हिसाब से अगर हम देखें तो स्मार्टफोन क्योंकि मिलता जुलता है प्राइस के हिसाब से काफ़ी स्ट्रॉन्ग जो चीज़ हमें देखने को मिल जाती है। अब आप मुझे नीचे अपना ओपिनियन ज़रूर बताना कमेंट करके क्या बाईस हज़ार रुपये के लायक है या नहीं। बट यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो बाईस हज़ार रुपये में आपको काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग जो है वो प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, जो किसी बजट स्मार्टफोन में हमें देखने को नहीं मिला था। साथ में कैमरा भी कमाल का देखने को मिल जाता है, डिस्प्ले वगैरह सब कुछ हमें कमाल की ही देखने को मिलती है स्मार्टफोन में। और ये बाईस हज़ार रुपये के लायक है स्मार्टफोन। अब आप नीचे कमेंट करके अपना ओपिनियन जरूर बताना हमें। आशा करता हूँ सभी को वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक तो करिएगा ही, साथ ही साथ अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye and sayonara, I am signing out.